महिंद्रा ने फरवरी 2022 में XUV 700 के इलेक्ट्रिक वर्जिन परदा उठाया था यह मॉडल आने वाले सालों में पेश की जाने वाली कई EVs में से एक है अगले साल दिसंबर महिने में लॉंच से पहले XUV E8 का डिजाइन पैटेंट इंटरनेट लीक हो गया है तस्वीरों के अनुसार नई XUV E8 पिछले साल दिखाए गए मॉडल से काफी मिलती जुलती होगी आगे की तरफ इस इलेक्ट्रिक SUV में LED DRLs, LED Light Bar, चारों और Copper Accents, Projector Headlamps, Fox Kid Plates, Arrow Wheels, Contrast Color के ORVMs और Blackout Proof Rails के Features होंगे XUV E8 इंगलो प्लाटफॉर्म पर आधारत है और इसकी लंबाई 4, 740 mm, चोड़ाई 1, 900 mm और उचाई 17, 60 mm होगी वही इसका वीलबेस 2, 762 mm होगा यह मॉडल XUV 700 का इलेक्ट्रिक वर्षिन और भारत में तेस्ट के दौरा नजर आ चुका है महिंद्रा के अनुसार इंगलो प्लाटफॉर्म पर आधारित सभी गाडियों में इलेक्ट्रिक मोटर साथ साथ से 80KKW बैटरी पैक होगा और दावा है कि 400 से 450 किलोमेटर तक की रेंज देगा साथ ही इसमें 175KW चार्जर किया जाएगा भारतिय बाजार में यह मॉडल हैरियर EV को टक्कर दे सकता है दोस्तों ऐसे ही लेटेस्ट गाडियों से रिलेटेड विडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें